दोस्तो आईपियल के मीडिया राइट्स का यी ओक्सन खतम हो चुका और अब फाइनिली हमें दो अलग और नए ब्रोड़कास्ट मिल चुके हैं मैं इस वीडियो में आपको सारी जानकारी देने वाला हूं कितने करोड में ब्रोडकास्ट राइट्स भी की और कौन सी कंपनी ने कितने करोड में खरीद है यह आपको बताने वाला तो दूस्तो वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल करोड रूपीज में पिका एंजिन में टेली वीजन राइट 23,575 करोड रूपीज है एंजिन को डिस्नी स्टार स्पोर्स ने खरीदा तो वही डिजिटल स्पोर्स वायकम 18 ने खरीदा 20,500 करोड रूपीज में वायकम 18 रिलाइंस की ही कमपनी है वही अब बात कर लेते हैं IPL 2023 से लेकर 2027 सक कौन-कौन सा वह चैनल है और कौन-कौन से मुबाइल एप है जिन पे आप 5 सालों तक IPL लाइफ स्ट्रीमिंग और लाइफ टेली काश्ट देख सकेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं टेली वीजन की तो टेली वीजन पे फिर आप एक बार स्टार स्पोर् देखते हुए आया है तो वापत फिर आपको पांच सालों तक IPL के लाइफ टेली काश्ट इस्टार स्पोर्ट पर देखने को मिलने वाले हैं वह एकर अब मोबाइल एप्लिकेशन की बात को तो मोबाइल एप्लिकेशन आपको डिस्नी प्लस और स्टार पर देखने को नही मिलने वाला है अब आप यही सोच रहोंगा अगर स्टार स्पोर्ट पर टीवी पर आ रहे तो डिस्नी प्लस और स्टार पर मोबाइल में आएगा तो ऐसा बिलकुल भी नहीं है क्योंकि डिजिटल राइट्स अब कोई और कंपनी ने खरीता तो जो की वायकाउम 18 ने खरीत लाइब स्ट्रीमिंग देखने को नहीं मिलने वाला है बलकि उट और जीयो टिव पर आपको लाइब स्ट्रिमिंग देखने को मिलने वाला है ब्रोड कास्ट राइट बिकने के बाद BCCI तो माला माल हो चुकी है और एक मैच की वह लोग आलमोस्ट एक सो साथ करोड रुपीज पार हो चुकी है और दुनिया की दूसरी सबसे महगी लीग इंडियन प्रीमियल लीग बन चुकी है वह से दोस्तो इस पे आपका क्या कहना ह तो आप कमेंट करके जरूर बता है व्हों ही तो आप रुट पे देखनी के लिए कितना एक्साइटगो भी आप अप मेंक मेंट करके बता सकते हैं तो इस वीटम बसीतना अगर आपके वीडgens पसंदे इटो लग कर देको चैनल बख जाने स्क्राइब कर बेला एक है तेना Thank you so much guys for watching this video.